Good afternoon to my RDR students, this is Sivani from Startup English Classes, you are most welcome to this platform कैसे आप सभी लोग, मैं उम्मीद करती हूँ, आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्त होंगे और मस्त होंगे तो आज का सेसन आपके लिए और सभी के लिए बहुत इंपोर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज की सेसन में हम 20 ऐसे सेंटेंस को देखने जा रहे हैं, जो की बहुत ही यूसफुल है जिन्हें हमें अपनी डेली लेंग्वेज में यूस भी करना पड़ता है, जिन्हें ट्रांसलेट करना थोड़ा सा क्रिटकल भी होता है तो आज हम ऐसे 20 सेंटेंस को सीखने वाले हैं, सेसन को start करने से पहले, आप में से कोई नया है जिसने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है या previous videos को watch नहीं किया है तो आप previous videos को watch कर लिजिए चैनल को subscribe कर दिजिए ताकि आने वाली सभी classes आपको अच्छी तरीके से समझ में आए और सारे videos की notification आप तक समय से पहुचती रहे तो चलिए आज का session इस्टार्ट करते हैं बिना देरी के daily use common sentences यानि ऐसे sentences जिन्हें हम daily बोलती हैं तो आज का हमारा first sentence है आपका जवाब नहीं आपका जवाब नहीं अगर कोई बहुत अच्छा काम करता है तो हम कहते हैं अरे तुम्हारा तो जवाब नहीं तो आपका जवाब नहीं को इंग्लिस में हम क्या बोलेंगे यू हाब नो मैच आपका जवाब नहीं यू हाब नो मैच नेक्स इस तुम पेटू हो कोई अगर बहुत ज़्यादा खाना खाता है तो उसे हम पेटू कहते हैं तुम बहुत पेटू हो तो इंग्लिस में बोलेंगे यू आर ग्लूटन तुम बहुत पेटू हो नेक्स इस देखें वह कितने पानी में है या फिर देखोगे या देखेंगे या चलो देखें वह कितने पानी में है जैसे कहते हैं तुम कितने पानी में हो मुझे पता है तो देखें वह कितने पानी में है इसे इंग्लिस में हम बोलेंगे Let's see where he stands Next is वह बाल बाल बज गया जैसे accident होते होते हम बज जाएं तो हम कहते हैं अरे याँ सुम्हें बाल बाल बज गया तो ऐसे sentences वह बाल बाल बज गया को हम बोलेंगे इंग्लिस में He had a narrow escape He had a narrow escape आज वह बाल बज गया तो तुड़े लगा देंगे बाल बाल बजने के लिए He had a narrow escape का use हम करेंगे Next is आज का fifth sentence है वह घबराया सा लगता है वह घबराया सा लगता है He looks rather nervous He looks rather nervous Next is मैं आकास पाताल एक कर दूँगा मैं आकास पाताल एक कर दूँगा जैसे कभी movie में आपको देखने को मिलता है मुझे heroine चाहिए किसी भी कीमत पर मैं उसे पाने के लिए आकास पाताल एक कर दूँगा या फिर मुझे सफलता चाहिए उसके लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ मैं आकास पाताल एक कर सकता हूँ तो मैं आकास पाताल एक कर दूँगा I will move heaven and earth I will move heaven and earth अर्थ का मतलब होता है धर्ती और heaven का मतलब होता है स्वर्ग तो मैं आकास पाताल एक कर दूँगा I will move heaven and earth Next is उसने मेरा सिर नीचे कर दिया उसने मेरा सिर नीचे कर दिया, अगर हम कभी कोई अंजाने में कोई गलती कर देते हैं, तो parents हम से कहते हैं, तुमने मेरा सिर नीचे कर दिया, या उसने मेरा सिर नीचे कर दिया है, तो यहाँ पर सिर नीचे करने से ऐसे नहीं है, मतलब हमारे respect को कम कर देना, या फिर सर्म का क कोई ऐसा काम कर देना तो उसके लिए यूज हुआ है तो उसने मेरा सिर्फ नीचे कर दिया he has brought me to same he has brought me to same next is क्या आपको अपना वादायाद है क्या आपको अपना वादायाद है channel को subscribe करने का तो क्या बोलेंगे हम क्या आपको अपना वादायाद है do you remember your promise next is कभी कभार अगर कोई मा लिजे घर में न जानते हो कोई smoking या फिर तमागू या फिर कुछ गुट के वगएरा खाते हो तो अगर पकड़ जाते तो कहते रहे कभी कभार खा लेते हैं कभी कभार खा लेते हैं तो कभी कभार को क्या बोलेंगे once a while once a while परेशान मत हो अगर कोई परेशान होते हैं तो हम बोलते हैं चिंता मत करो परेशान मत हो हमेशा खुस रहो तो परेशान मत हो डोंट वरी या फिर चिंता मत करो डोंट वरी डोंट वरी परेशान मत हो या चिंता मत करो देर मत करो अगर हम कहीं पर तूर जाते रहते हैं कोई रेडी हो रहा है बाहर कुछ लोग रेडी होकर बैठे हुए हैं वो इंतजार कर रहे हैं तो वो कहते हैं देर मत करो तो इंगलिस में क्या है बोलेंगे Don't be late Don't be late देर मत करो और कुछ नहीं जैसे हम बोलें किसी ने मुझे कुछ दिया और कुछ नहीं चाहिए मुझे तो और कुछ नहीं को हम बोलेंगे nothing else मुझे सिर्व तुम्हारा साथ चाहिए और कुछ नहीं I want your company nothing else नेक्स इस बेसक आप जैसे किसी भी चीज भी बोले आप कहीं जाए किसी किनवाट करे तुम आओगे बेसक में आऊंगा मतलब कोई doubt नहीं है बेसक में आऊंगा तो बेसक को इंगलिस में हम बोलेंगे undoubted undoubted भरोसा रखो कहते नहीं है खुद पर भरोसा रखो या खुदा पर भरोसा रखो तो हम क्या बोलेंगे keep trust या इसे हम have trust have trust भी बोल सकते हैं have trust और keep trust भरोसा रखो have trust और keep trust next is ध्यान से देखो suppose I am speaking to you ध्यान से देखो बोड़ पर ध्यान से देखो, तो look carefully, look carefully, अगर कोई teaching करता है, बच्चे सामने पढ़ते हैं, तो teacher always कहते हैं, look carefully, मतलब ध्यान से देखो, सीधे बैठो, class hall में बैठे हुए हैं, कुछ बच्चे wall का support लेकर बैठे हैं, कुछ इधर बैठे हैं, उधर बैठे हैं, तो we always say sit straight, sit straight means सीधे बैठ हो, यानि एकदम अच्छे से बैठो, तो जब कभी अगर आप में कोई teaching करता है, या class में कभी आपको ऐसे बोलने की जरुद पढ़ती है, सीधे बैठो, तो आप बोलेंगे sit straight, sit straight, मेरे पीछे आओ, मेरे पीछे आओ, तो हम बोल सकते हैं, follow me, follow me, मतलब मेरा अनुसरन करो, मतलब मैं जहां जा रहा हूँ, उधर उधर तुम भी आओ, या इसी को हम कह सकते हैं, come after me, come after me, मेरे पीछे आओ, come after me, or follow me, both are right, you can use any one of these two, next is, जाहिर सी बात है, जाहिर सी बात है, तुम हार जाओगे, जाहिर सी बात है, भारत मैं जीतेगा, तो जाहिर सी बात के लिए, obviously, obviously, दोबारा नहीं, मैंने कोई mistake की, तो मम्मी बोलें, दोबारा मत करना, दोबारा नहीं, तो क्या बोलेंगी, not again, not again, last है, आज की सिसन का हमारा last sentence है लगे रहो, जो की बहुत अच्छा sentence है लगे रहो, अगर कोई फोन पे बात करता रहता है, friend बगल से गुजरते हैं, तो कहते हैं, अरे लगे रहो भईा, लगे रहो, या फिर कोई काम कर रहा है, पढ़ाई कर रहा है, तो मम्मी कहती, काम में कल लूंगी, तुम लगी रहो मतलब तुम करती रहो तो लगे रहो को इंगलिस में हम क्या बोलेंगे stay on stay on लगे रहो stay on तो आप लोग भी चैनल को देखते रहिए मतलब देखने में लगे रहिए stay on अगर आज का session आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करें अपने friend circle में share करें और वीडियो को जादा से जादा share करें ताकि हम छोटे से छोटे गाओं तक भी पहुच सकें और उन बच्चों को भी इंगलिस सिखा सकें और उनके अंदर जो डर बैठा है इंगलिस को लेकर उसको भी मैं भगा सकूँ आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि मेरा intention क्या है मेरा इरादा क्या है पढ़ाने का मैं ऐसे बच्चों को teach करना या ऐसे बच्चों को सिखाना चाहती हूँ जो इंगलिस से डरे हैं या फिर जो बहुत high-tech classes को नहीं समझ पाते हैं नूलर एरिय क्लास के बच्चे हैं तो वो उनका मैं support कर पाऊं उनको भी मैं उपर लेकर चल सकूं तो आप मेरे मेरे इस मकसद में जरूर साथ देंगे मुझे पूरा विश्वास है और आप दे भी रहे हैं तो चलिए आज ही क्लास यहीं पर ओवर करते हैं मिलते हैं आप लोगों से हम क झाल नेक्श